सो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग जहां भी होंगे अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे, साथ में बोर्ड परीक्षा के लिए मजे से तैयारी कर रहे होंगे। सो दोस्तों आज के इस क्लास में देखेंगे क्लास 12 हिस्ट्री यानी कि इतिहास के guess objective प्रश्न जो कि आपकी बोर्ड परीक्षा के दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो दोस्तों आप लोग भी अच्छी तरह से तैयारी करके बेहतर से बेहतर मार्क्स लाना चाहते हैं। आप लोग भी चाहते हैं कि फाइनल बोर्ड परीक्षा में एक भी प्रश्न नहीं छूटे, आपका जो रिजल्ट हो काफ़ी अच्छा काफ़ी बेहतर आए। तो वीडियो को स्किप मत करिए, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला, इससे लास्ट तक के बने रहे। तो चलिए दोस्तों बिना देर करते इस वीडियो को शुरू करते हैं। जितने भी छात्र छात्रा इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे। कोशिश करें कि हर एक ऑब्जेक्टिव प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर सके, क्योंकि इस वीडियो में जितने भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, जितने भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार बोर्ड परीक्षा में पूछे गए प्रश्न है, तो सही प्रश्न को आप लोग अच्छी तरह से याद कर ले। सो दोस्तों आप सभी को प्रश्न का आंसर पहले से पता है, प्रश्न पहले से याद है, तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप सभी को हर एक प्रश्न का आंसर कमेंट करना है, ताकि आपको भी पता चल सके कि आपका जो तैयारी वो कैसा तैयारी है। तो चलिए दोस्तों एक एक करके सारे प्रश्न को देखते हैं। इससे पहले आप लोग चैनल पे नए हो, चाहे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन उसको भी दबाई के लाओ कर लीजिए, ताकि इसी तरह के वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों सारे प्रश्न को अच्छी तरह से देखते हैं, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक बने रहे और सही प्रश्न को प्रॉपर अच्छी तरह से याद कर ले, क्योंकि आपकी बोर्ड परीक्षा के दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट है। तो आपके स्क्रीन पर आपका पहला प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष प्रारंभ हुआ? सो दोस्तों आपसे बोर्ड परीक्षा में पूछ सकता है द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष प्रारंभ हुआ, यानी दोस्तों शुरू हुआ। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में शुरू हुआ। तो एक का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते दोनों प्रश्न है, सात द्वीपों का नगर किसे कहा जाता है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है सात द्वीपों का नगर किसे कहा जाता है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर है बम्बई को कहा जाता है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते तीन प्रश्न है, महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था? सो दोस्तों आपसे बोर्ड परीक्षा में पूछ सकता है महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को महात्मा गांधी का जन्म हुआ था। तीन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते चार प्रश्न है, इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण किस भाषा में लिखा था? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण किस भाषा में लिखा था। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर है अरबी भाषा में लिखा था। तो चार का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते पांचवें प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर है भीमराव अंबेडकर। तो दोस्तों पांच का राइट आंसर ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते छह नंबर प्रश्न है, दांडी किस राज्य में स्थित है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है दांडी किस राज्य में स्थित है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर है गुजरात में स्थित है। तो छह का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते सात नंबर प्रश्न है, औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग बिताया। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग बिताया, कहाँ बिताया? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है दक्षिणी भारत में बिताया। तो दोस्तों सात का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते आठवां प्रश्न है, पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन सी है 1510 ईस्वी में अधिकार किया। तो आठ का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं नौ नंबर प्रश्न है, फतेहपुर सीकरी को किसने राजधानी बनाया? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है फतेहपुर सीकरी को किसने राजधानी बनाया। इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है, जो कि अकबर ने राजधानी बनाया। तो नौ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। सो दोस्तों अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दे ताकि और भी छात्र छात्राएं जुड़ सके, वो भी बोर्ड परीक्षा के लिए अच्छी तरह से तैयारी कर सके। इससे पहले का वीडियो आप लोग नहीं देखे तो आपके सामने आई बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके और वीडियो देख सकते हैं। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं दस नंबर प्रश्न है, भारत में आने वाला प्रथम पुर्तगाली कौन था? आपसे एग्जाम पूछ सकता है भारत में आने वाला प्रथम पुर्तगाली कौन था। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन जो कि सी, इसका राइट आंसर है वास्को डिगामा। यस, तो भारत में आने वाला प्रथम पुर्तगाली कौन था? तो वास्को डिगामा। दस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं ग्यारह प्रश्न है, बंगाल की विभाजन की घोषणा किस वर्ष हुई? सो दोस्तों आप सभी को पता ही होगा कि बंगाल की विभाजन की घोषणा किस वर्ष हुई थी। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर है 1905 ईस्वी में हुई थी। तो ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं बारह प्रश्न है, असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ। इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर 1920 ईस्वी में शुरू हुआ। तो बारह का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं तेरह प्रश्न है, पाकिस्तान का प्रथम प्रधानमंत्री कौन था? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है पाकिस्तान का प्रथम प्रधानमंत्री कौन था। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है, जो कि लियाकत अली। तो दोस्तों तेरह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते चौदह प्रश्न है, ख्वाजा मोहिउद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ है? इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है, अजमेर में है। तो चौदह का राइट आंसर ऑप्शन डी है। जितने भी छात्र छात्रा इस वीडियो को देख रहे हैं सभी प्रश्न को याद कर ले, क्योंकि ये सारे प्रश्न वीवीआई प्रश्न आपके एग्जाम में आने की संभावना है। तो यहाँ पे जो पंद्रह प्रश्न है, श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? सो दोस्तों आपसे बोर्ड परीक्षा में पूछ सकता है श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध किस धर्म से है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर है जैन धर्म से है। तो पंद्रह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सोलह प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता में विशाल स्मारक अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है हड़प्पा सभ्यता में विशाल स्मारक अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर है मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए। तो सोलह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। सो दोस्तों आपको बोर्ड परीक्षा में सही से ऑप्शन पढ़ लेना है, उसके बाद ही गोला करना है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट है जो कि गलती कर देते, तो आपको ऐसा नहीं करना है। तो यहाँ पे जो सत्रहवें प्रश्न करा है कि लोथल किस नदी किनारे स्थित है? लोथल किस नदी किनारे स्थित है? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर है भोगवा नदी किनारे स्थित है। तो सत्रह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते जो अठारहवें प्रश्न है, निजामुद्दीन औलिया किस सूफी सिलसिले से संबंधित है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निजामुद्दीन औलिया किस सूफी सिलसिले से संबंधित है। इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है, चिश्ती से संबंधित है। तो अठारह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते उन्नीस नंबर प्रश्न है, गोपुरम का संबंध है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है गोपुरम का संबंध है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर है मंदिर से। तो उन्नीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं बीसवें प्रश्न है, पुराणों की संख्या कितनी है? पुराणों की संख्या कितनी है? आप सभी को आंसर पता है तो जरूर कमेंट करें। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर है अठारह। तो दोस्तों बीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं इक्कीसवां प्रश्न है, तलवंडी किसका जन्म स्थान है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है तलवंडी किसका जन्म स्थान है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर गुरु नानक का जन्म स्थान है। तो इक्कीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते बाईसवें प्रश्न है, गुप्त काल में कौन चीनी यात्री भारत आया था? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है गुप्त काल में कौन चीनी यात्री भारत आया था। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी है फाहियान है, जो कि भारत आया था। तो बाईस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। सो दोस्तों अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे, क्योंकि काफी मेहनत करने के बाद वीडियो बनाते हैं, तो एक लाइक जरूर कर दे। इस वीडियो को शेयर कर दे ताकि और भी छात्र छात्राएं जुड़ सके, वो भी बोर्ड परीक्षा के लिए अच्छी तरह से तैयारी कर सके। सो दोस्तों आप लोग चाहे पे नए हो चाहे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन उसको भी दबाए के लाओ कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो तेईसवें प्रश्न कर रहा है कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है। इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है, कांस्य युग की सभ्यता है। तो तेईस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। सो दोस्तों अभी तक आप लोग टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जाके जल्दी से जुड़ जाए, जिसका लिंक हम वीडियो के नीचे दे दी है, या आपको टेलीग्राम पे जाना, आपको सर्च करें Education by guptaji, वहाँ पे आ जाएगा और आप लोग आसानी से जुड़ सकते हैं। सो दोस्तों आप लोग भी अच्छे रिजल्ट पाना चाहते हैं, अच्छे मार्क्स लाना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक बने रहे और सही प्रश्न को याद कर ले। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, चौबीस नंबर प्रश्न है, धम्म की शुरुआत किसने की थी? धम्म की शुरुआत किसने की थी? इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है, अशोक ने की थी। तो चौबीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखिए पच्चीस नंबर प्रश्न है, चंपारण सत्याग्रह का संबंध किस राज्य से है? यह तो करा कि चंपारण सत्याग्रह का संबंध कौन से स्टेट से है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर बिहार से है। तो पच्चीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखिए छब्बीस नंबर प्रश्न है, अकबर ने टोडरमल को दीवान ए अशरफ कब नियुक्त किया? इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है, पंद्रह सौ बेरासी ईस्वी में नियुक्त किया। तो छब्बीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखिए सत्ताईस नंबर प्रश्न है, इंडिका के लेखक कौन है? इंडिका के लेखक कौन है? इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर है मेगास्थनीज। तो दोस्तों सत्ताईस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, कॉर्नवालिस कोड बना, कॉर्नवालिस कोड कब बना? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन जो कि बीस का राइट आंसर है सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में बना। तो अट्ठाईस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखिए उनतीस प्रश्न है, द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक के राइटर लेखक रचनाकार कौन है? तो इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर है अशोक मेहता। तो दोस्तों उनतीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखिए तीसरा प्रश्न है, मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई? मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई? इसका जो राइट आंसर ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ छह ईस्वी में इसका स्थापना हुआ। तो दोस्तों तीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखिए इकतीस प्रश्न है, अल्बुनी किसके साथ भारत आया? अल्बुनी किसके साथ भारत आया? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन जो कि इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, मोहम्मद गजनी के साथ भारत आया। तो इकतीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। सो दोस्तों इससे पहले जो कि इतिहास के बहुत सारे वीडियो जो कि अपलोड हो चुका है, अगर आप नहीं देखे हैं तो उससे भी जाके देख लीजिए, जो कि आपको चैनल पे प्रॉपर मिल जाएगा। अगर आप सभी वीडियो देख लेते हैं तो आप इस बार एग्जाम में आप अच्छे से बना के आ सकेंगे, और अच्छे से बना के आएगा तो आपका जो रिजल्ट है पंचानवे प्लस पार ही जाएगा, यह गारंटी है। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो बत्तीस प्रश्न है, आयन ए अकबरी के लेखक कौन है? आयन ए अकबरी के लेखक कौन है? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी है अबुल फजल। तो दोस्तों बत्तीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते तैंतीस प्रश्न है, सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? सो दोस्तों आपसे बोर्ड परीक्षा पूछ सकता है सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था। तो इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर है लोहा धातु का ज्ञान नहीं था। तो तैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए चौंतीस प्रश्न है, संथाल विद्रोह किस वर्ष हुआ? संथाल विद्रोह किस वर्ष हुआ? इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर है अठारह सौ तिरपन ईस्वी में हुआ। यहाँ पे ऑप्शन के आधार पे इसका आंसर दिया है। तो चौंतीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। बहुत सारे ऐसे प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में पूछेंगे जिसका जवाब आपको ऑप्शन के आधार पर देना होगा। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो पैंतीस प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट काफी महत्वपूर्ण है, कह रहा है कि तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने किया? तो इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी है, ऑप्शन ए है जो कि अकबर ने किया था और इस पे जो कि प्रतिबंध किसने लगाया था? तो जहांगीर ने लगाया था। तो पैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते जो छत्तीस प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का तत्कालीन कारण क्या था? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी है जो कि चर्बी वाले कारतूस। तो दोस्तों छत्तीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। सारे प्रश्न को आप लोग याद कर लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्त में शेयर कर दीजिए ताकि और भी अच्छी तरह से तैयारी कर सके। चाहे पे नया हो चाहे वो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की ऑल सब्जेक्ट का वीडियो मिलता रहे सबसे पहले। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देखते सैंतीस नंबर प्रश्न है, श्रीमद् भागवत गीता के महत्व पर किसने विचार व्यक्त किए हैं? या तो श्रीमद् भागवत गीता के महत्व पर किसने विचार व्यक्त किए हैं? तो इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है, इनमें से सभी। यस तो ऑप्शन ए है महात्मा गांधी, ऑप्शन बी है विवेकानंद, ऑप्शन सी है बाल गंगाधर तिलक। ये सभी है जो कि श्रीमद् भागवत गीता के महत्व पर विचार व्यक्त किए हैं। तो सैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा क्योंकि इस वीडियो में टोटल पचास प्रश्न का सोल्यूशन करने वाले हैं, तो आप लोग लास्ट तक बने रहे क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि छोड़ के चले जाते हैं। तो उन स्टूडेंट से यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग के मन में यही प्रश्न चल रहा है कि अच्छे मार्क्स लाएंगे, अच्छे मार्क्स ला के पास होंगे, अपने पिता का नाम ऊंचा करेंगे, तो आप लोग लास्ट तक बने रहे और सही प्रश्न को प्रॉपर याद कर ले। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं अड़तीसवें प्रश्न है, अकबर ने दीन ए इलाही कब प्रारंभ किया? यस तो अकबर ने दीन ए इलाही कब शुरुआत किया यानी कि प्रारंभ किया? तो इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी में जो कि प्रारंभ किया। तो अड़तीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है।
अगला प्रश्न यहाँ पे देखते उनचालीस प्रश्न है, महलवारी बंदोबस्त किसके द्वारा लागू किया गया? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है महलवारी बंदोबस्त किसके द्वारा लागू किया गया? इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है, जो कि मार्टिन वर्ड के द्वारा लागू किया गया। तो उनचालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए चालीस प्रश्न है, रूस में भारत विद्या का जनक किसे कहा जाता है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है रूस में भारत विद्या का जनक किसे कहा जाता है? इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है, जी एस लेबेदेव को कहा जाता है। तो चालीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए इकतालीस प्रश्न है, पाकिस्तान शब्द किसने दिया? पाकिस्तान शब्द किसने दिया? तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन सी है, जो कि चौधरी रहमत अली ने दिया। तो इकतालीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते बयालीस प्रश्न है, पटना में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर है पीर अली ने किया। तो दोस्तों बयालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं तैंतालीसवें प्रश्न है, महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में नया सिद्धांत क्या जोड़ा? तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन बी है ब्रह्मचर्य जोड़ा। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते चौवालीसवें प्रश्न है, महाभारत की रचना किस भाषा में हुई है? यस तो महाभारत की रचना किस लैंग्वेज में हुई है? तो इसका जो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है संस्कृत भाषा में हुई है। तो चौवालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए पैंतालीसवें प्रश्न है, निम्न में से महिला संत थी, निम्न में से महिला संत कौन थी? तो नीचे चार ऑप्शन दिया, इसका जो करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है इनमें से सभी। यस तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर इनमें से सभी है जो कि महिला संत थी। तो पैंतालीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए छियालीस प्रश्न है, फोर्ट विलियम किस शहर में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है जो कि कोलकाता में स्थित है। तो छियालीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सैंतालीस प्रश्न है, हम्पी नगर किस साम्राज्य से संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी है विजयनगर साम्राज्य से संबंधित है। तो सैंतालीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं अड़तालीसवें प्रश्न है, भारत का प्रथम मुगल शासक कौन था? भारत का प्रथम मुगल शासक कौन था? इसका जो राइट आंसर ऑप्शन ए है बाबर था। तो अड़तालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं उनचास प्रश्न है, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? आपसे एग्जाम पूछ सकता है दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर है सुभाष चंद्र बोस ने दिया। तो दोस्तों उनचास का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं पचासवें प्रश्न है, गेटवे ऑफ इंडिया किस शैली का उदाहरण है? ठीक है, आपसे एग्जाम पूछता है गेटवे ऑफ इंडिया किस शैली का जो कि एग्जाम्पल है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर है इंडो सरासेनिक शैली की जो कि उदाहरण है। सिंपली आपको याद है गेटवे ऑफ इंडिया किस शैली का उदाहरण है, तो इंडो सरासोनिक शैली या सरासैनिक जो कि शैली का उदाहरण है, एग्जाम्पल है। तो 50 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। तो दोस्तों आपको बता दें इस क्लास में क्लास 12th history यानी कि इतिहास के guess objective प्रश्न कुल 50 थे। तो पहले से आपको कितने प्रश्न याद थे सही से नीचे कमेंट करें। वीडियो आपको कैसा लगा ये भी नीचे कमेंट करें। उम्मीद कर दिया वीडियो आपको अच्छा लगा और पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, साथ ही इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि और भी स्टूडेंट अच्छी तरह से तैयारी कर सके। सो आप लोग चाहे पे नए हो, चाहे पहली बार आए हैं तो चाहे वो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। सो दोस्तों आप लोग ये कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो आपके लिए यूजफुल था या नहीं, ठीक है। और सो दोस्तों आप लोग ये जरूर कमेंट करें कि आपको कौन से सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो चाहिए ताकि उसके ऊपर भी वीडियो मिल सके। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।